प्री बॉडी डाइग्राम्स में हलका सा फरक दिखाई देने लगता है और एक्वेशन में हलका सा फरक दिखाई देने लगता है मगर अल्टिमेटली सौर्व होके जो रिजल्ट आका है वो हमेशा सेम होता है रिजल्ट में फाइनल रिजल्ट में कभी कोई फरक दिखिए एक प्राब्लम हम इसी समय करते है this is a cylindrical, hollow cylindrical room you can say it is a large room, a cylindrical room or it is rotating with angular velocity omega ये एक cylindrical room है और ये पूरा का पूरा cylinder जो hollow है अंदर से ये omega angular velocity से भूम रहा इधर यहाँ एक block है जो इसके साथ में cylinder के साथ में भूम रहा है and the coefficient of friction coefficient of friction is mu this block था is cylindrical wall के साथ में जो coefficient of friction है वहाँ mu है अब यह block गिर भी सकता gravity की वज़ा से यह block नीचे गिर भी सकता मगर यह block गिरता नहीं है now you need to tell me minimum मिनीमम ओमेगा so that the block does not fall minimum मिनीमम ओमेगा क्या होना चाहिए जिससे की यह block बिलकुल भी गिरे नहीं the radius is r the radius is r cylinder का radius r मैं प्रोब्लम को एक और बार सम्झा दिता हूँ it's a hollow cylinder and it's a hollow cylinder having radius of r radius r and rotating about its axis अपनी axis के about ऐसे rotate कर रहा है फिर इसे गुम रहा है इस hollow cylinder में इदर एक block रखा हुआ जो दिवाल से चुपका हुआ है और दिवाल से चुपके है cylinder के साथ-साथ में गूम रहा है दिवाल से चुपके हुए cylinder के साथ-साथ में गूम रहा है अब कहाई बाद this block is free to fall the block this excite is free to fall yet मैं चाहता हूँ कि यह गिरे नहीं इस situation के लिए what minimum omega what must be the minimum angular velocity of this rotating cylinder so that the block does not fall यदि मैं चाहता हूँ कि यह block नहीं गिरे तो मुझे omega की minimum value क्या रखनी चाहिए चाह आप इसी समय सोच चमच कर यह बात पता सकते हैं मैं इस problem को समझाऊँगा और इस problem को समझाने के लिए मैं दोनों ही reference frame में काम करके दिखाऊँगा मैं inertial reference frame में भी इस problem को हल करके दिखाऊँगा और मैं non inertial reference frame में भी इस problem को solve करके दिखाऊँगा और ultimately मैं यहाँ conclude करूँगा कि सोचने के तरीके में तोड़ा सा फरक जरूर आ जाता है मगर final result, final answer दोनों ही reference frame में same रहता है मैं 3-4 मिनट पहले आपको सोचने के लिए समय देता हूँ कि आप इस problem में किस तरह से दिमाग लगाएंगे 3-4 मिनट के बात समझाना चले दे चलिए मैं इस problem को analyze करने का तरीका समझाता हूँ बड़े ध्यान से समझना In fact problem को कैसे present करा जाता है किस तरह से solution लिखा जाता है इस बात को भी आप बड़े जान से दिखेंगे मैं सबसे तालिया आपको समझाओंगा In Inertial Reference Frame हम इस problem को solve करते है In Inertial Reference Frame Inertial Reference Frame मतलब कोई person जो बिलकुल stationary है जो बिलकुल बाहर खड़ा है इस ब्लॉक को देखता है इस Inertial Reference Frame में यहाँ जो ब्लॉक है इसके उपर एक तो vertically downward direction में Mg force लगना चाहिए vertically downward direction में एक तो gravitational force Mg लगना चाहिए और इस Mg की वज़ा से यहाँ नीचे गिर सकता है इस Mg की वज़ा से यहाँ नीचे गिर सकता है मगर इसको गिरने से कौन बचा रहा है कौन इसको नीचे नहीं गिरने दे रहा है जब यह नीचे की तरफ slide करना चाहता है गिरना चाहता है तो definitely यह जो cylinder है इसकी वज़ा से frictional force उपर मिल रहा होगा और इसी के frictional force की वज़ा से यहाँ नीचे नहीं गिर पा रहा अब इसके अलावा जब यहाँ block cylinder के साथ साथ omega angular velocity से circular motion कर रहा है cylinder के साथ साथ घूम रहा है यहाँ तो cylinder के साथ साथ घूमने की वज़ा से इसका radially invert direction में acceleration हो रहा होगा centripetal acceleration हो रहा होगा और radially invert direction में यहाँ जो acceleration हो रहा है कौनसा ऐसा force है जो इसको radially invert direction में accelerate कर रहा है centripetal acceleration दे रहा है कौनसा ऐसा force है जो centripetal force का काम कर रहा है यह जो cylinder है घूम्टा हुआ cylinder यहाँ block को normal direction में प्रेस कर रहा होगा इस पर एक normal reaction लगा रहा होगा यहाँ normal reaction this this would provide the necessary centripetal force में कातां here normal reaction N provides the necessary cent capital force and this radial acceleration is omega square r मैं radial acceleration को omega square r के लिख रहाँ क्योंकि मुझे minimum omega दता ना है since I need to work for minimum omega hence let's write all the quantities in terms of omega यदि हमें linear speed बता ना होता तो हम v square by r लिखते हैं जंदरली v omega हम बहुत ही कम लिखते हैं rarely लिखते हैं v omega दो या तो हम radial acceleration को v square by r लिखेंगे या हम लिखेंगे omega square r जब हमें velocity के terms में काम करना है आगे velocity लिखालना है तो v square by r मगर दता minimum omega निकलना है तो radial acceleration को हम लिखते है omega square r हम कहते हैं इस नॉर्मल रेक्शन इस एक्वल तो M इन्टो A R और इस नॉर्मल रेक्शन इक्वल तो M इन्टो ओमेगा स्क्वार R और दिस इस इस था सम्शिपिटल पोस अब यहाँ एक वर्किंग हो गया, अब दूसरा वर्किंग आप ऐसे करते हैं यहाँ ब्लोक ग्राविटी की वज़ा से M G की वज़ा से नीचे गिर सकता था मगर फ्रिक्शन इसे गिरने नहीं दे रहा है हिंस एक्टिंग फिक्शनल फोर्स एक्टिंग फिक्शनल फोर्स विच इस एफा जो मैंने इंडिकेट कर रहा है that must be equal to mg acting frictional force must always be equal to mg यह acting frictional force mg से ज़्यादा नहीं हो सकता क्योंकि यह acting frictional force mg से ज़्यादा हो गया तो तो वो उपर ले जाने लगेगा और को फ्रिक्षिन उपर थोड़ी ने ले जा सकता है और यह acting frictional force mg से कम भी नहीं हो सकता क्योंकि यदि यह mg से कम हो गया तो mg की वैसे block नीचे गिर जाएगा यदि block ना उपर जा रहा है ना नीचे जा रहा है block बिल्कुल अपनी इस horizontal position पर fix है और अपनी इस horizontal position पर cylinder के साथ circular motion कर रहा है तो उसके लिए जरूरी है कि upward frictional force must be equal to downward gravitational force तो acting frictional force fr must be equal to mg यह जरूरी है अब हम कहते हैं किसी भी जगा पर यदि normal reaction n हो किसी भी जगा पर normal reaction n हो पर coefficient of friction हो mu then maximum available frictional force maximum available frictional force जिसको हम fr max कहते हैं this is always equal to mu into n it's always equal to mu into m की जगा पर m omega square r गई पर भी जो maximum available frictional force होती है इन दोनो block और cylinder wall के बीच में जो maximum frictional force act करेगा जो maximum frictional force हो सकता है जिसको हम fr max लिखेंगे this would be equal to mu into n n की जगा पर हम n की value लिख जते हैं m omega square r it would be mu into m omega square r this would be the maximum available frictional force इससे ज़्यादा frictional force वहाँ पर कभी भी नहीं हो सकता अब हम कहते हैं इस जो acting frictional force है it should be always less than equal to maximum available frictional force acting frictional force कभी भी maximum available frictional force से ज़्यादा नहीं हो सकता acting frictional force को maximum available frictional force से कम ही होना होगा या उसके बराबर हो सकता वो उससे ज़्यादा कभी नहीं हो सकता अब acting frictional force की जगा पर मैं mg लिख देता हूँ acting fractional force की जगाँ पर mg must be less than equal to maximum available fractional force की जगाँ पर मैं लिख देता हूँ mu into m omega square r दोनों तरफ से m और m cancelled मुझे minimum omega निकालना है जो कि निकलता हूँ अब बिलकुल साथ दिख रहा है G upon mu r omega square should be greater than equal to this or omega should be greater than equal to under root of G by mu r or I will say minimum omega is under root of G by mu r this is the minimum value of omega for that which the block would never fall and this is the method this is the way we will solve this problem in inertial reference frame inertial reference frame में हम इस problem को इस तरह से solve करेगे हम इस तरह से free body diagram बनाएंगे इस तरह से equations लिखेंगे और finally इस तरह से हम answer देंगे बड़े ध्यान से देखिए क्योंकि अब दोबारा इस problem को मैं solve करने जा रहा हूँ और दोबारा जब मैं इस problem को solve करूँगा तुम्हें non-inertial reference frame में इसी situation को analyze करके दिखाऊँगा कि non-inertial reference frame में कैसे देखेंगे कैसे free body diagram बनाएंगे कैसे equations को लिखेंगे सबसे पहले इसी को note down कीजिए इसी को बड़े ध्यान से समझे now let's learn analyzing the same problem in non-inertial reference frame of circular motion itself in non-inertial reference frame अब इसी situation को non-inertial reference frame में भी दा मैं clarify कर दूँ of circular motion itself circular motion itself मतलब कोई वह observer अब्जर्व करें जो स्यम cylinder के साथ ही cylinder के साथ साथ घूम रहा है वो भी circular motion कर रहा है वो इस situation को कैसे देखेगा कैसे बनाएगा यहाँ block है once again वहाँ क्या कहेगा कि भाई mg vertically downward direction में लगना ही चाहिए और इस block को गिरने से prevent करने के लिए frictional force उपर की तरफ लगना ही चाहिए जब block नीचे गिरना चाहेगा तो इसको गिरने से रोकने वाला frictional force ही होगा अब वहाँ क्या कहेगा यह equation में कोई फरक नहीं है फरक किस जगह पर है यह कहेगा this particle which is executing circular motion there must be some radially there must be some force in radially outward direction we'll call it sentry fugal force in fact it's a pseudo force वहा radially outward direction में sentry fugal force बना जेगा M omega square R M is the mass of this block and omega square R is its acceleration जो observer है उसी का acceleration है omega square R radially in इदर यह जी कोई observer करा है जो इसको इसको देख रहा है तो जो देख देखला है तो वहा जो जो फ़यम radially inward direction when accelerated है वहा opposite to its acceleration means radially outward direction में force लगा रहा है वो जो पॉर्स mass of this block into this acceleration radially outward direction this is M omega square R this force F is centrifugal force it is in fact a pseudo force radially outward direction in radially outward direction radially outward direction pseudo force from centrifugal force or pseudo force balance centripetal force कौन प्रोवाइड कर रहा है इस pseudo force को balance करने के लिए necessary centripetal force is provided by normal reaction अब इस case में देखिये हमने particle का कोई acceleration नहीं दिखाया है पिछला free body diagram देखिये inertial reference frame में दो free ball diagram बनाया है वो देखिये वहाँ आमने radially inward direction में acceleration दिखाया है मगर यहाँ आमने कोई acceleration नहीं दिखाया है क्योंकि इसके respect में यहाँ block तो stationary ही रहेगा मगर इसके respect में इस block पा radially outward direction में pseudo force centrifugal force जरूर बनाया है और अब हम कहेंगे कि यहाँ जो radially inward centrifugal force है this must be equal to radially outward centrifugal force radially inward direction में यह जो centrifugal force है this must be equal to centrifugal force in radially outward direction and this frictional force must be equal to mg आगे concept बिलकुल वैसे के वैसे ही आगे की concept में कोई फरक नहीं वो तो friction का concept है कि maximum available frictional force कहीं पर भी maximum available frictional force कहीं पर भी दो contact के बीच में जो maximum available frictional force होता है वो हमेशा mu into n होता है इस केस में mu into this is fr max और इस केस में वह हो गिया mu into m omega square r यह एक जनरलाइज़ कंसप्त है यह circular motion का concept नहीं है यह कोई inertial यह non-inertial reference frame का कोई concept नहीं है this is a generalized concept of friction this is a generalized concept of friction maximum available frictional force this is from fr max it is always equal to mu into n or either n k value m omega square r is mu into m omega square अब यह भी एक जनरलाइज़ कंसप्त है कि जो acting frictional force होता है it should be always less than equal to maximum available friction यह भी एक जनरलाइज़ कंसप्त है इसका भी इस chapter से कोई लिना दिना नहीं है circular motion से कोई मतलब नहीं है inertial यह non-inertial reference frame से भी कोई मतलब नहीं है this is also a generalized concept this is also a generalized concept which is always applicable which always holds किसी भी chapter में कहीं पर भी यह बात हमेशा लिखी जासे फिर हम इस problem की situation को लिखते हैं कि frictional force की जगा तो हम mg लिख दे less than equal to maximum available frictional force की जगा mu into m omega श्विरा और फिर इसकी बाद में जो हमें चाहिए उसके लिए हम solve करें हमें minimum omega चाहिए तो minimum omega के लिए solve बढ़ी आसानी से करा जा सकता है क्योंकि omega greater than equal to certain value दिखने लगी है मतलब omega को उससे जदा ही होना चाहिए उससे कम नहीं हो सकता इसके बाद मैं एक interesting situation कराता हूँ the situation of vertical circular motion the situation of vertical circular motion अब इसमें मैं जो situation बताता हूँ एक तो this is point O is point O से बंदी हुई this is a light rigid rod of length L a light rigid rod of length L सबसे पहले what do you mean by a light light rod light शब्द का मतलब क्या हुआ इसका मतलब ये काफी हलकी है इसका कोई खास mass नहीं है you may treat it as massless rod इस light word का मतलब है की काफी हलकी rod है इसका कोई खास mass नहीं है and it can be treated as a massless rod what do you mean by rigid rod rigid means it does not elongate or contract you may apply any amount of force but this rod would neither get compressed nor it would get elongated जैसे हम किसी चीज़ को खीशते हैं this object मैं इसके दोनों तरफ से force लगाता हूँ इस तरह से और देखिए ये दब गया ये compress हो गया इसे हम rigid body नहीं कहेंगे इसे हम कहेंगे deformable body deformable body क्यों कह रहा है क्योंकि force के लगाने पर यह deform हो गई on the other hand this chalk यह chalk इस chalk पर मैं दोनों तरफ से force लगा रहा हूँ इसको दबा रहा हूँ मगर यह दब नहीं रहा यह deform में नहीं हो रहा या तो मैं इसे कहूँगा non deformable या फिर मैं इसे कहूँगा rigid एक पतली सी steel की rod ले ले that should be very light उसको मास्ते सोना चाहिए उसमें force लगाने पर न तो extend होती है न compress होती है ऐसी rod को हम rigid rod कहते है तो है light rigid rod of length point O पर fix है और इसके दूसरे end से एक point mass M इसके दूसरे end पर mass M at other end इसके दूसरे end पर mass M में शडफ़ लेंख एक दूसरे rotating in vertical plane with angular velocity omega. I will say with constant angular velocity omega. with constant angular velocity omega. constant angular velocity omega. Now, my question is, what is the tension or compression at its lowest and the topmost point? Tell me the compressive force or the elongative force. Tell me the force in the rod, compressive or elongative force on the rod or the tension in the rod. tension in the rod at its bottom and its topmost point. bottom point पर और topmost point पर. इस rod में compression or elongation जो भी कुछ है, वहां बताना है. उसका magnitude बताना है, उसकी value बताना है. अब देखिए, सबसे पहली बात. इसलिए इसको constant angular velocity omega से घुमाया जा सकता है. इसे constant angular velocity omega से घुमाने में कोई समस्य नहीं है. जैसे यह एक light rigid rod और मैं इसको बड़ी आसानी से ऐसे घुमा सकता हूँ. constant angular velocity omega से ऐसे घुमा सकता हूँ. I can always design a mechanism जैसे constant angular velocity omega से घुमाया. जैसे light rigid rod और यह से घुम सकता हूँ. क्या आप अपने आसपास ऐसी rigid rod, constant angular velocity omega से कहीं कोई घुमती ही देख सकता है? constant angular velocity omega से कोई rigid rod घुम रही हो. अपने आसपास Any example? जो दीवाल गड़ी रगी है. जो wall clock है. वो example है. wall clock में minute hand as well as the r hand as well as the second hand. वो तीनों ही rigid rod है. वो rigid rod है. वो deformed नहीं होते हैं. और गड़ी में वहा constant angular velocity omega से घुमते रहते हैं. गड़ी के पीछे कोई mechanism है जो इसको constant angular velocity omega से घुम आता है. मिनट का जो कटा है, वो भी fixed angular velocity से घुम आता है. सेकेंड का कटा भी. और हमने कहां कि वो light rod है और उससे इस तरह का कोई mass बना हुआ है. अब इस case में इस rod पर किस तरह का कैसा tension आएगा. अब मैं कहता हूं, in such a type of problems, it really looks very easy to treat and solve this problem in non-inertial reference frame. जनरली जब आप problems करेंगे न, तो problems करते करते आपको ऐसा लगेगा कि non-inertial reference frame में problem को देखना, उसको visualize करना, उसको solve करना relatively आपको easy लगेगा. उसको बड़ी आसानी से visualize भी कर पाऊगा. और जैसा मैंने बताया है कोई खास फरक नहीं पड़ता है inertial या non-inertial reference frame change कर देने से, हलका सा free body diagram में ही फरक पड़ता है, equation लिखने के तरीके में ही फरक पड़ता है, final result में कोई खास फरक नहीं पड़ता है. अब इस situation को आप कैसे solve करेंगे? दो तीन में पहले आप सूचिए, फिर सुन जाता हूँ. light, rigid, rod, length. मतलब radius आप फ्हलने लोगे, point of perfect size के about us से गुमाया जा रहा है, इसके दूसरे end से mass M बदा हुआ है, इस rotating in vertical plane, vertical plane में rotate कर रहा है, with constant angular velocity omega. और मैंने पूछा है, tension in the rod at its bottom and at its topmost point.